कि फाइनली गाइज हम विरीज के नीचे आ चुके हैं आप देख रहे हैं इदर यह देखिए यहां से रास्ता है दूसरी साइड जाने के लिए अब हम दूसरी साइड जाएंगे और देखेंगे उस साइड में है क्या काफी लंबा यह विरीज में आपको बता दूँ और विरीज के नियुक्ति होगे यार में इदर आयतना तो यह रेलवे फाटक है और यदर से ट्रैन गुजरती है यह देखिए आप त्रैन की ट्रेक देख रहे होंगे और दर रावे स्टेशन है सामने और इदर आप देख सकते हैं बहुत देडल से एक भाया इदर लेटे हु ऑफ ही नहीं बात करते हैं क्योकि अगर उनको कहीं जा ना होगा तो अधर है वा इधर क्या कर रहे देखते हैं ईंसे यह देख सकते अंडिल बैगो क्या हुआ कैसक्या यहां कैसे लेटे हो आप ऐसा yht सबस्सक्ट कर भूलन दो क्यों घर क्यों नहीं गए कि आ के बोलो नक्तिनफल कुमने आ रहे हूं कि क्या हो गएक अंकल घर क्यों यहा रहे हो अप घर चलिए आओ henpsyмо फंडा और यहा रात में काफिya हो गई है नहीं जाओगे नहीं आ हान आप अपने एड्रस बता दो मैं छोड़ देता हूं आपको आप अपने घर के एड्रस बता दो चलो उठो चलो आओ चलो उठो चलो अगल जी चलो चलो ना आपने घर के एड्रस बता दो चलो यह क्या करोगे रात भर आप कितना टाइम हो रखा है रात हो गई इतनी हाँ कोई प्रॉलम है बोलो चलो आपकी घर छोड़ देता हूं मैं क्या प्रॉलम है बताओ बोलो क्या प्रॉलम हुई यह देख लीक इदर यह रेलबी ट्रैक पर आप क्या कर रहे हैं हाँ पर इस सब है चलो आप आपको छोड़ देता हूँ आपकी हर चलो उठो तो फाइनली गाईज हम निकल चुके हैं घर की ओर और काफी दूर आ गे थे यार तो अब जा रहे हैं घर की ओर काफी टाइम भी समय काफी हो गया है तो गाईज फाइनली हम अपने घर की रोड़ पर आ चुके हैं और यहां से अभी खोड़ा बहुत दूर और रहे गया लगबख 500-600 मीटर तो चलते हैं यार फिर और आपको यह कैसा लगा पिर ज़िए कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना